नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल technical bhatnagar में। और आज की इस वीडियो में मैं आपको ये वाली स्क्रिप्ट देने वाला हूँ, तो वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा। मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आपको इसमें चेंजेस करने हैं और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि किस तरह से आपको इसमें अपलोड करना है ब्लॉगर पर। तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी नहीं होगी, बहुत छोटी सी वीडियो होगी, लेकिन बहुत काम की वीडियो होगी। देखिए, इवेंट ब्लॉगिंग हमेशा से एक हॉट टॉपिक रहता है जब भी हम लोग वेबसाइट्स के बारे में बात करते हैं या wishing scripts के बारे में बात करते हैं। तो 15 अगस्त आने में अभी काफ़ी दिन हैं, अभी लगभग लगभग 41 दिन के आसपास यहाँ पर हैं। तो मैंने सोचा कि आपको स्क्रिप्ट अभी से दे देता हूँ, जिस जिस वजह से आप, आप स्क्रिप्ट पर काम कर पाएँ। कुछ स्क्रिप्ट आपकी ऐसी दिखेगी, ब्लॉगर पर ही है। देखिए, जैसे आप रिफ़्रेश करेंगे या आपसे नाम पूछेगा, तो जैसे मैंने यहाँ पर अपना technical bhatnagar यहाँ पर नाम दे दिया है और इसमें जैसे ही मैं एंटर करूँगा, ये देखिए technical bhatnagar की तरफ से ये आपको Independence Day की शुभकामनाएं आपको मिल जाएंगी। इसमें आप अपनी तरह से अल्ट्रेशन कर सकते हैं। तो पहले देख लेते हैं कि आपको क्या-क्या ऑल्ट्रेशंस इसमें करने हैं। तो आपको जाना है नोटपैड प्लस प्लस आप डाउनलोड कर लीजिएगा अपने पास, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट होता है note plus, notepad plus plus, क्योंकि इससे आपको कोडिंग में आसानी होती है। तो यहाँ पर आप देखें तो सबसे पहले 9 नंबर पर आपको जाकर इसमें अपना जो भी आपका यूआरएल होगा वो आपको यहाँ पर पुट कर देना है। साथ-साथ आपको नीचे आ जाना है, यहाँ पर आपको कुछ भी छेड़खानी नहीं करनी है। एंड इसमें सबसे नीचे आके आपको यहाँ पर अपना जो यूआरएल है जिस पे भी आप बना रहे हैं ब्लॉग स्पॉट पर, वहाँ यहाँ पर आप दे सकते हैं। देखिए, ये जो स्क्रिप्ट है वो सिंपल एचटीएमएल की वेबसाइट्स पे भी काम करेगी। तो अगर आपके पास डोमेन पड़ा हुआ है तो आप उसको वहाँ पर भी अपलोड कर सकते हैं, यहाँ पर भी कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर आपका ये आ, आ गया पूरा आ, आपका यूआरएल। इसके साथ साथ आपका Facebook पर अगर आप शेयर करना चाहते हैं तो Facebook पे भी आपको ये पूरी चीज़ एज it is मिलेगी। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आपको डिस्क्रिप्शन से आप आसानी के साथ वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आप इसमें कुछ भी चेंजेस करना चाहते हैं तो आप चेंजेस आसानी के साथ यहाँ पर कर सकते हैं। बस ये हैंड्स की इमेजेस पे मत कीजिएगा, मैं आपको बता रहा हूँ आपको चेंजेस कहाँ करने हैं। आप ऊपर आइए, एक तो आप यहाँ पर चेंजेस कर सकते हैं। यहाँ पर आप कोई भी शेर शायरी लिखकर इसके आगे बी आर का टैग लगा दीजिएगा तो वो ऑटोमेटिकली आपके लिए बढ़िया हो जाएगा। एंड यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर आप चेंजेस कर सकते हैं, जैसे कि मैंने चेंजेस किए हैं। यहाँ पर आप कोई भी इमेज यहाँ पर दे सकते हैं, उसका यूआरएल आप गूगल से निकालिए और सीधा दे दीजिए। और इसके साथ साथ आप अपने एड्स भी इसके अंदर लगा सकते हैं। चाहें तो आप गूगल एडसेंस का ऐड लगा लीजिए अगर आपके पास अप्रूवल है, नहीं है तो मैंने एक गूगल एडसेंस के अल्टरनेटिव के ऊपर एक पूरा वीडियो बनाया हुआ है, आप उसे जाकर वहां पर देख सकते हैं। तो ये जो इमेजेस हैं इनमें आप चेंजेस कर लीजिएगा जिससे सेम चीज़ नहीं दिखाई दे और आपकी जो स्क्रिप्ट है वो बिल्कुल एक फ्रेश लुक में आपको लगे। तो यहाँ पर मैं इसको सबको कॉपी कर लेता हूँ, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आप वहाँ से जाके आसानी के साथ डाउनलोड कर लीजिएगा। अब आती है बात इसे इंस्टॉल करने की। इसको इंस्टॉल करने के लिए थोड़ा सा ट्रिकी रहेगा, आपको ब्लॉगर पे जाना है और ब्लॉगर पे जाके आपको पूरा एक ब्लॉग जो है वो एक नए सिरे से आपको क्रिएट यहाँ पर करना पड़ेगा। मेरी वेबसाइट पर आपको बहुत कुछ मिलता है, आप देखिए सारी चीज़ें अपडेटेड होती हैं। ये ब्लॉगर की वेबसाइट है, अभी सुबह सुबह अपडेट हुआ है तो आप देख सकते हैं। और इसके साथ साथ आपको जाना है न्यू ब्लॉग पे। न्यू ब्लॉग पे आपको सर्च करना है जो भी आप जिस नाम से बनाना चाहते हैं। तो जैसे कि मैं फ्रीडम विश के नाम से बनाना चाह रहा हूँ, अगर मुझे मिल जाए तो कॉपी करता हूँ इसको एंड देखते हैं कि हमें मिलता है। ये नहीं मिल रहा। फ्रीडम विश 2020 देखते हैं, ये हमको मिल जाएगा। यहाँ मैटर ये चीज़ नहीं करती कि आप कौन सा थीम यहाँ पर सिलेक्ट कर रहे हैं। यहाँ पर सीधा आपको क्रिएट यहाँ पर कर देना है। आपका फ्रीडम विश जो है वो क्रिएट हो चुका है। आ, हमें डोमेन की ज़रूरत नहीं है। अगर आप खरीदना चाहो तो आप खरीद सकते हो, लेकिन मैं रिकमेंड नहीं करूँगा इतनी सी चीज़ के लिए कि आप डोमेन खरीदें। यहाँ पर आपको आना पड़ेगा थीम्स के अंदर। थीम्स में आने के बाद आपको यहाँ पर आ, कोई भी आप एक थीम यहाँ पर ले सकते हैं। जैसे ये थीम मेरे को ठीक ठाक लग रही है, आप यहाँ पर ले सकते हैं। और लेने के बाद आप यहाँ पर जाएंगे revert to the classics, revert to the classic theme, और ये पूरी की पूरी थीम जो हमने वहाँ से कॉपी की थी उसको यहाँ पर हम पेस्ट कर देंगे। सॉरी, पेस्ट नहीं हुआ है, मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी कर लिया मैंने और यहाँ पर मैं सीधा पेस्ट करूँगा। पेस्ट करने के बाद मैं इसको सेव कर दूँगा। ये सेव हो चुकी है। एक बार देख लेते हैं कि हमारी ये आई है या नहीं आई। ये देखिए आपके सामने ये पूरी खुल के आ चुकी है। इसमें आप जो भी लिखेंगे एज it is वो आपका काम करेगा। लेता हूँ, यानी कि प्राइवेट विंडो में खोल के देख लेता हूँ कि किस तरह से वो खुल रही है। आ, तो यहाँ पे भी ये ठीक ही खुल रही है, कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं है। तो दोस्तों इसी तरह से बने रहिए चैनल के साथ, आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी जानकारियाँ लेकर आऊँगा और देखने के लिए धन्यवाद।